नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं raj comics की एक और मज़ेदार कॉमिक्स, PROPKARI RAKSHASH। PROPKARI RAKSHASH, चित्रांकन दिलीप कदम, जयप्रकाश जगताप, संपादक मनीष चंद्र गुप्त, लेखक shashi bhushan shalabh। बहुत दिन हुए शाकुल राज्य के समीप पंचालिका के घने जंगलों में राक्षसों की एक बस्ती थी। उस बस्ती का एक क्रूर और अत्याचारी राक्षस विषधर अपने देवता दृढ़नाग को एक सहस्त्र नरबलि देकर अद्भुत शक्ति प्राप्त करना चाहता था। विषधर आसपास के नगर या गांव से लोगों को पकड़कर लाता था और अपने देवता पर बलि चढ़ा देता था। उस बस्ती में एक राक्षस था वत्सनाभ। वह बहुत दयालु और परोपकारी था। एक दिन उसने देखा विषधर किसी युवक को पकड़कर नर बलि के लिए ला रहा था। मुझे छोड़ दो, मेरे चार छोटे छोटे भाई बहन हैं। अगर तुमने मुझे मार डाला तो वे सब भूख से तड़प तड़प कर मर जाएंगे। हा हा हा, तुझे छोड़ दूं? अरे तुझे तो मैं अपने देवता पर बलि चढ़ाऊंगा। जब एक सहस्त्र बलि पूरी होगी तो देवता मुझे अद्भुत शक्ति देगा और फिर मुझे कोई नहीं मार सकेगा। और विषधर ने उस युवक को अपने घर में ले जाकर काल कोठरी में बंद कर दिया। बस अब रात भर तू यहीं रहेगा, कल सुबह मैं तुझे अपने देवता पर बलि चढ़ाऊंगा। मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। वत्सनाभ उस युवक की बातें सुनकर बहुत बेचैन हो गया था। आधी रात को वह छिपता हुआ उस काल कोठरी के पास पहुंचा। हम्म, तो विषधर ने इस पर ताला भी लगाया है। मैं इस ताले को तोड़कर इस युवक को बाहर निकाल देता हूँ। और वत्सनाभ ने एक पत्थर से ताला तोड़कर दरवाजा खोला और उस युवक को कोठरी से बाहर निकाल दिया। युवक, तुम स्वतंत्र हो, तुम अपने घर जा सकते हो, लेकिन मैं घने जंगलों को कैसे पार करूंगा? वहां के जंगली जानवर मुझे खा जाएंगे और फिर किसी अन्य राक्षस ने पकड़ लिया तो मुझे जान से मार देगा। वत्सनाभ कुछ सोचकर बोला, अच्छा तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, तुम अंधेरे में छिपते हुए मेरे पीछे पीछे चले आओ। और वह युवक वत्सनाभ के पीछे पीछे चल दिया। गांव की सीमा के पास पहुंचकर वत्सनाभ रुक गया। युवक, मैं इससे आगे नहीं जा सकता, सामने तुम्हारा गांव है, तुम अकेले चले जाओ। आप कितने अच्छे हैं, आप राक्षसों में देवता हैं, ईश्वर आपको दीर्घायु दे। वत्सनाभ उस युवक को छोड़कर बस्ती की ओर लौट चला, लेकिन उसे क्या पता था कि गन्ने के खेत में छिपे कुछ सैनिक चुपके चुपके उसका पीछा कर रहे थे। आज हम इसका पीछा करके राक्षसों की बस्ती का पता लगा लेंगे, फिर तो महाराज हमें बहुत सा इनाम देंगे। और राक्षसों की बस्ती के पास पहुंचकर चारों सैनिक रुक गए। ओह, तो यह है नरभक्षी राक्षसों की बस्ती। अब हमें तुरंत लौटकर महाराज को सूचना देनी चाहिए।
हाँ साथियों, वापस चलो। अब कोई राक्षस फिर कभी हमारे राज्य से किसी युवक को उठाने के लिए जीवित नहीं बचेगा। और जब लौटकर सैनिकों ने महाराज शाकुनी को सूचित किया तो महाराज की जय हो, हमने राक्षसों की बस्ती का पता लगा लिया है। वे दक्षिण दिशा में पंचालिका के जंगलों में रहते हैं। शाबाश, हम तुम्हें बहुत पुरस्कार देंगे सैनिक। तुम सेनापति को तुरंत सूचित करो, आज रात ही हम उनकी बस्ती पर आक्रमण करेंगे। और उसी रात सेनापति सप्तबाहु ने भारी सेना के साथ राक्षसों की बस्ती पर आक्रमण कर दिया। आक्रमण में बहुत से राक्षस मारे गए और शेष बस्ती छोड़कर भाग निकले। भाग गए दुष्ट, शायद अब कभी हमारे राज्य में आकर किसी युवक को उठाने की कोशिश नहीं करेंगे। सैनिकों, अपने घायल साथियों को उठाकर ले चलो। उधर जान बचाकर भागे हुए राक्षस शिगाफू पर्वत की घाटी में पहुंचे। आखिर राजा शाकुनी को हमारी बस्ती का पता कैसे चला? मैं बताता हूँ। राजा को गुप्तचरों द्वारा हमारी बस्ती का पता चला होगा। वत्सनाभ मेरे कैदी को जब उसके गांव में छोड़कर लौटा होगा तो अवश्य गुप्तचर सैनिक इसके पीछे पीछे हमारी बस्ती में आए होंगे। वत्सनाभ हमारा शत्रु है। विषधर की बात सुनते ही सभी राक्षस आग बबूला हो उठे। हाँ हाँ, वत्सनाभ ने हमारे भाइयों को मरवाया है, इसे भी मार दो, मार दो। राक्षस स्त्रियां चिल्लाते हुए वत्सनाभ पर झपटी। जालिम ने मेरे बेटे को मरवा डाला, मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी, इसने मेरे पति को मरवा दिया। वत्सनाभ को मार दो। नहीं नहीं, हम इसे मार नहीं सकते, राक्षसों की परंपरा है, राक्षस एक दूसरे को नहीं मार सकते, हम इसे अपनी बस्ती से निकाल देते हैं। हाँ हाँ, इसके लिए यही सजा ठीक रहेगी, इसे वही लोग मार डालेंगे जिनका यह भला करता है। और राक्षसों ने वत्सनाभ को मार पीट कर वहां से भगा दिया। कुछ देर के बाद विषधर ने कहा, भाइयों, जब तक हम अलग-अलग होकर रहेंगे, हम इसी तरह उन लोगों के हाथों मारे जाते रहेंगे। तुम मुझे अपना राजा बनाओ, मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा और मनुष्यों को मारूंगा। हाँ हाँ, यह ठीक रहेगा। आज से विषधर हमारा राजा है। राजा विषधर की जय हो। और इस तरह विषधर उन राक्षसों का राजा बन गया। उसी शाकुल राज्य के एक गांव में रत्ना नाम की एक स्त्री अपनी सौतेली बेटी राधा पर बहुत जुल्म करती थी। एक दिन जब राधा नदी किनारे कपड़े धो रही थी, अरे तू सुबह से यहाँ पर कपड़े धो रही है, लेकिन अभी तक पूरे कपड़े नहीं धुले। लगता है तू लड़कियों के साथ आंख मिचौनी खेल रही थी। नहीं माँ, मैं तो बिल्कुल नहीं खेली। आज कपड़े बहुत ज़्यादा हैं, मैं तो सुबह से धो रही हूँ। आठ आठ रोटियां खा जाती है और तुझसे ये थोड़े से कपड़े नहीं धुलते। आज तू घर चल, तेरे हाथ पांव तोड़कर दो दिन कोठरी में भूखा रखूंगी तो तुझे पता चलेगा। माँ मुझे छोड़ दो, मैं मर जाऊंगी माँ, मुझे छोड़ दो। सौतेली माँ है तभी तो राधा को इतना मारती पीटती है।
और उसकी अपनी बेटी शीला को देखो कितनी खुश हो रही है। और उस दिन रत्ना ने राधा को मार पीट कर कमरे में भूखा प्यासा बंद कर दिया। और जब सुबह हुई तो यह ले दो रोटी, इन्हें खाकर खेत पर चली जा। आज सारे खेतों में पानी देना है। अगर शाम तक सारे खेतों में पानी नहीं भरा तो मार मार कर तेरी खाल खींच लूंगी। बेचारी राधा अपने भाग्य पर आंसू बहाती खेत की ओर चलती। मेरी भी माँ होती तो मुझे बहुत प्यार करती। सौतेली माँ है तभी तो मुझे इतना मारती है। कुएं पर पहुंचकर राधा ने बाल्टी से पानी खींच खींच कर खेत में भरना शुरू कर दिया। जब तक वह कुएं से एक बाल्टी पानी निकालती थी, उसकी आंखें आंसुओं के रूप में सैकड़ों बूंदे पानी निकाल देती थी। तभी राक्षसों की बस्ती से निष्कासित राक्षस वत्सनाभ वहां आ पहुंचा। पेड़ों की ओट में छिपे वत्सनाभ ने देखा, यह लड़की कुएं से पानी खींचकर खेतों में डाल रही है, लेकिन साथ साथ रोती क्यों जा रही है? इसके पास चलकर पूछना चाहिए। झाड़ियों के पीछे से निकलकर वत्सनाभ जब राधा के पास पहुंचा तो वह भयभीत होकर भाग निकली। राक्षस, बचाओ बचाओ! रुक जाओ लड़की, मेरी बात सुनो सुनो। तभी राधा ठोकर खाकर गिरी और वत्सनाभ उसके पास पहुंच गया। मुझे छोड़ दो, मुझे मत मारो, बचाओ। मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, मैं तो तुम्हारी सहायता करूंगा। मुझे बताओ तुम रो क्यों रही थी? राधा ने डरते डरते बताया, मेरी माँ सौतेली है, उसने मुझे खेतों में पानी भरने भेजा है। शाम होने वाली है, अभी तक दो खेतों में पानी भरा है। वह मुझे बहुत मारेगी, रात को खाना भी नहीं देगी। तुम रो मत, आराम से बैठो, मैं अभी खेतों में पानी भर देता हूँ। वत्सनाभ की बातें सुनकर राधा हैरान होकर बोली, तुम राक्षस होकर मेरी सहायता करोगे? राक्षस तो लोगों को उठाकर ले जाते हैं, फिर उन्हें मारकर खा जाते हैं। मैं वैसा दुष्ट राक्षस नहीं हूँ, मेरा नाम वत्सनाभ है। यह लो, तुम यह फल खाओ, मैं खेतों में पानी भरता हूँ। राधा कुएं की मुंडेर पर बैठकर फल खाने लगी और वत्सनाभ कुएं से पानी निकालकर खेतों में भरने लगा। तुम्हारा क्या नाम है? मेरा नाम राधा है। मेरा बापू नगर में काम करता है, वह कभी-कभी आता है, वह भी माँ को कुछ नहीं कहता। थोड़ी देर में वत्सनाभ ने सभी खेतों में पानी भर दिया। तभी राधा ने अपनी सौतेली माँ को कुएं की ओर आते हुए देखा। वत्सनाभ, मेरी माँ आ रही है, तुम जल्दी से भाग जाओ, अगर उसने देख लिया तो शोर मचा देगी। राधा, मैं जा रहा हूँ, कल फिर आऊंगा, तुम मुझे यहीं पर मिलना। रत्ना के वहां पहुंचने से पहले वत्सनाभ वहां से भाग गया। रत्ना ने वहां पहुंचकर खेतों को देखा। सारे खेतों में पानी भर दिया, अकेली राधा कैसे पानी भर सकती है?
रत्ना को बहुत हैरानी हुई, लेकिन वह कुछ न बोली और डांटती फटकारती राधा को घर ले गई। दूसरे दिन जब राधा कपड़े धोकर नदी से घर लौटी तो इतनी देर में आई है कलमुही, घर में एक भी लकड़ी नहीं है, जा पहले जंगल में जाकर कुछ लकड़ियां ले आ। माँ, मुझे भूख लगी है। अरे कुछ देर नहीं खाएगी तो मर न जाएगी, पहले लकड़ी लेकर आ, तभी खाने को कुछ मिलेगा। कमीनी हर समय खाने को मांगती रहती है। माँ, दीदी को बहुत जोर की भूख लगी है, चार छह डंडे लगा दो, अभी दीदी का पेट भर जाएगा। बेचारी भूखे पेट लकड़ियां कैसे काटेगी। ही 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 ही। राधा ने जंगल में पहुंचकर एक सूखे पेड़ की शाखा को काटना शुरू कर दिया। आह, भूख के मारे जान निकली जा रही है, एक भी लकड़ी नहीं कट रही। अगर लकड़ियां नहीं ले गई तो माँ बहुत मारेगी, खाने को भी कुछ नहीं देगी। तभी वत्सनाभ को आता देख राधा चौंक पड़ी। उसने पास आकर कहा, राधा, आज मैं कुएं पर तुम्हारी प्रतीक्षा करता रहा और तुम यहाँ जंगल में लकड़ियाँ काट रही हो। माँ ने मुझे खेत पर नहीं जाने दिया और जंगल में लकड़ियाँ काटने भेज दिया, लेकिन तुम रो क्यों रही हो? माँ ने आज फिर मुझे खाना नहीं दिया। सुबह होते ही उसने कपड़े धोने के लिए भेज दिया। दोपहर को वहां से लौटी तो बोली, जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाओ। राधा, तुम रो मत, यह देखो मैं तुम्हारे लिए आम, अनार, सेब कितने फल लाया हूँ, तुम बैठकर खाओ, मैं अभी लकड़ियाँ काट देता हूँ। कुछ ही देर में वत्सनाभ ने लकड़ियों का बड़ा सा गट्ठर बांधकर तैयार कर दिया। राधा, तुम्हारी लकड़ियों का गट्ठर तैयार है। अरे बाप रे, इतना भारी गट्ठर, इसे तो मैं हिला भी नहीं सकती, फिर उठाकर कैसे ले जाऊंगी? तुम क्यों चिंता करती हो, मैं इसे उठाकर ले चलता हूँ। और वत्सनाभ गट्ठर को उठाकर राधा के पीछे पीछे चल दिया। गांव के पास पहुंचकर, राधा, मैं और आगे नहीं जा सकता, अगर किसी ने देख लिया तो मुसीबत हो जाएगी। लेकिन मैं इस गट्ठर को अपने घर तक कैसे ले जाऊंगी? राधा, तुम घर पहुंचो, गट्ठर तुमसे पहले तुम्हारे घर पहुंच जाएगा। और फिर वत्सनाभ ने गट्ठर को उठाकर गांव की ओर फेंक दिया। गट्ठर को उड़कर जाते देख राधा भी तेजी से घर की ओर दौड़ी और घर पहुंचकर राधा ने देखा, ओह बच गई, अच्छा हुआ घर में माँ या शीला नहीं है, अगर वे गट्ठर को ऊपर से गिरते देख लेती तो मुझे आज जीवित नहीं छोड़ती। अभी राधा ने गट्ठर की रस्सी खोली ही थी कि ले आई महारानी लकड़ियां, इतनी देर में लौटी है, चल अब चूल्हे में आग जलाकर जल्दी से रोटियां बना, बहुत जोर की भूख लगी है। और जब राधा कुछ लकड़ियां उठाकर दूसरी ओर चली गई तो शीला, आजकल राधा के रंग कुछ बदले बदले दिखाई दे रहे हैं। माँ, मैंने तो उसके चेहरे पर कोई नया रंग नहीं देखा।
अरे इसलिए तो कहती हूँ तू कुछ सोचा समझा कर। देख, कल राधा ने सारे खेतों में पानी भर दिया था और आज इतनी सारी लकड़ियां काट लाई। अरे इसमें हैरानी की क्या बात है माँ, तुम कहती तो राधा दो चार पेड़ भी उखाड़ लाती। तुम्हारे डंडों के आगे तो भूत भी नाचते हैं। ओह चुप कर और मेरी बात ध्यान से सुन। कल सुबह तू राधा के पीछे पीछे जाना और छिप कर देखना। कल मैं राधा को खेत में हल चलाने भेजूंगी। अच्छा माँ, कल मैं उसके पीछे जाऊंगी। दूसरे दिन सूरज निकलने से पहले ही रत्ना ने राधा को जगा दिया। राधा, ओ राधा बेटी, आज माँ को क्या हुआ? बहुत प्यार से बोल रही है। लगता है आज फिर किसी मुश्किल काम पर जाना होगा। राधा बेटी, बड़ी मुसीबत है। तीन दिन से तेरा बापू नगर से नहीं लौटा है और आज ही खेत में हल चलाना होगा। माँ, मैं गांव से किसी आदमी को बुला लाती हूँ, वह हल चला देगा। लेकिन उसकी मजदूरी क्या तेरा बाप देगा? चल जल्दी से हल और बैल लेकर खेत पर जा, आज सारे खेतों में हल चल जाना चाहिए। राधा हल को कंधे पर उठा बैलों के साथ खेत पर जाने लगी। तो कान खोलकर सुन ले, अगर काम पूरा नहीं किया तो तेरी टांगे तोड़ दूंगी और रात को रोटी भी नहीं मिलेगी। राधा खेत पर पहुंची तो वत्सनाभ वहां पहले ही उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। तुम आ गई राधा, यह लो, मैं तुम्हारे लिए फल लाया हूँ, तुम बैठकर खाओ। मैं यह फल खाऊंगी तो खेत में हल कौन चलाएगा? हल मैं चलाऊंगा। राधा के पीछे आई शीला ने उसे वत्सनाभ के साथ देखा तो ओह, राक्षस और राधा से बातें कर रहा है। इसका मतलब आजकल राक्षस से दोस्ती चल रही है। अभी माँ को जाकर बताती हूँ। और तभी शीला खेतों में छिपते हुए गांव की ओर दौड़ पड़ी। उधर कुछ ही देर में सारे खेत में हल चलाकर वत्सनाभ राधा के पास लौटा। वत्सनाभ, एक बात मेरी समझ में नहीं आती। दूसरे राक्षस तो हम लोगों को मारते और उठाकर ले जाते हैं, लेकिन तुम मेरी मदद क्यों कर रहे हो? राधा, मैं दूसरे राक्षसों की तरह नहीं हूँ। पहले मैं भी तुम्हारी तरह इंसान था, लेकिन एक शाप के कारण मुझे राक्षस बनना पड़ा। लेकिन वत्सनाभ की बात अधूरी ही रह गई। राधा ने गांव की ओर से आती अपनी सौतेली माँ व शीला को देख लिया था। वत्सनाभ, भाग जाओ, मेरी माँ आ रही है। ओ राधा, मैं जा रहा हूँ, कल फिर आऊँगा, तुम भी जरूर आना। और वत्सनाभ जंगल की ओर भाग गया। लेकिन रत्ना ने उसे जाते हुए देख लिया था। कौन था यह राक्षस जो अभी अभी भाग कर गया है? कैसे आता है तेरे पास? मैं जानती हूँ तू ऐसे नहीं बोलेगी। आज घर चल, तुझे ऐसा सबक सिखाऊंगी कि जिंदगी भर याद रखेगी। माँ, ऐसा सबक सिखाना कि फिर किसी राक्षस से बातें ना करे।
और राधा हल को कंधे पर उठाए घर की ओर चल पड़ी। घर पहुंचकर, शीला, जरा बैलों को हाँकने वाला सांटा मुझे दे दे और तू दरवाज़ा बंद करा। माँ, मुझे क्षमा कर दो, अब मैं उस राक्षस से कभी नहीं बोलूँगी। माँ।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।